Hello friends, स्वागत है आप सभी का top3 world में। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ पुराने कपड़ों से पूरे उसमें भी हम फोम का इस्तेमाल नहीं करेंगे और ना ही जिप का करेंगे, तो आप इजीली इसे बना सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा।
10 आइडिया।
तो देखिए, मैंने सबसे पहले ली है एक पुरानी पैंट और इसे नीचे 14 इंच से मैंने कट कर लिया है। दोनों लेग को इसी तरीके से हम कट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से हम इसे ओपन कर देंगे। दोनों पैर को इसी तरीके से हम ओपन कर लेंगे। अब चलते हैं मशीन के ऊपर। तो देखिए, इस तरीके से पहले मैंने पहले वाला जो हिस्सा है इसे मैंने सीधा रखा है, इसके ऊपर दूसरा जो पीस था उसे भी हम उल्टा रखेंगे, यानी कि दोनों राइट साइड हम अंदर की तरफ रखेंगे और तीन साइड से हम सिलाई करेंगे। तो जो नीचे से फोल्डिंग वाला हिस्सा था उसे हम ओपन छोड़ेंगे, वहाँ पर हम सिलाई नहीं करेंगे, बाकी के तीन साइड पर हम सिलाई कर लेंगे। अगर आपके पास भी पड़ी है ढेर सारी पुरानी पैंट, दुपट्टे, साड़ियाँ, कुछ भी, तो आप उसे उठाकर इसका बहुत ही अच्छा सा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए, तीन साइड पर सिलाई हो गई है। अब आपको क्या करना है, नीचे से हम 2.5 इंच से मार्क करेंगे। दोनों कॉर्नर पर मार्क कर लिया। अब इस तरीके से हम इसे फोल्ड कर लेंगे और फिर यहाँ दोनों साइड पर हम इस तरीके से सिलाई कर लेंगे। तो ये सिलाई भी हो गई है। अब हमें इसे सीधा कर लेना है, तो इसका बॉटम बहुत ही अच्छा सा बन जाएगा। तो देखिए, इस तरीके का नीचे की तरफ शेप आ जाएगा, काफ़ी चौड़ा बॉटम बन जाएगा और ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब आपको यहाँ पूरे में एक सिलाई कर लेनी है, ज़्यादा अंदर की तरफ सिलाई नहीं करनी है, एकदम किनारे किनारे पर हम सिलाई चलाएंगे। तो देखिए, इस तरीके से आपको सिलाई कर लेनी है। तो ये सिलाई हो गई है। अब मैंने पैंट से ही और कपड़ा कट किया है, 3 इंच पर इस तरीके से हम मार्क करेंगे और फिर इसे हम कट कर देंगे। फिर इसे ओपन करके हम फोल्ड कर लेंगे और इसमें से हम स्ट्रैप बनाएंगे। तो देखिए, इस तरीके से ये मैंने फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पर हम ऊपर की तरफ 4 इंच पर मार्क कर लेंगे और फिर दोनों साइड से 4 इंच पर मार्क करना है और यहाँ पर हम इस हैंडल को अटैच कर लेंगे। सो गाइस, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा और ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत हमारा एक bag बनकर रेडी हो चुका है। आप ग्रोसरी के लिए या फिर और कोई सारे चीज़ों के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो है ना बहुत ही ज़्यादा कमाल का। अब देखते हैं दूसरा आइडिया। तो उसके लिए आपको लेना है एक पुराना टी शर्ट और टी शर्ट को देखिए हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और फिर इसके बीच में हमें एकदम सेंटर में मार्किंग कर लेनी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सेंटर में मार्किंग कर ली है। अब हमें यहाँ पर, अ, ऊपर की साइड से 5 इंच पर मार्क करेंगे और फिर यहाँ और एक बार 5 इंच पर मार्क करेंगे और नीचे लास्ट में हमारा 5 इंच हो रहा है। तो बस ये हमने 5 इंच पर इस तरीके से लंबी लाइन ड्रॉ कर ली। अब यहाँ पर जो मार्किंग करी है हमने वहाँ पर हमें सिलाई कर लेनी है। अगर आपके पास सिलाई मशीन नहीं है तो आप इस तरीके से नॉर्मली नीडल और थ्रेड का इस्तेमाल करके पूरे में टाँके लगाकर इसे रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ सभी जगह पर मैंने सिलाई कर ली है। अब इस तरीके से हम इसे पकड़ेंगे सिलाई की आधा इंच नीचे की तरफ और एक छोटा सा सिर्फ ऊपर वाले कपड़े में कट लगाएंगे और साइड में भी हम सिलाई से आधा इंच दूर ही रखेंगे और इस तरीके से देखिए हमें कट लगा लेना है। तो इन सभी जगहों पर देखिए इसी तरीके से मैं पूरे में कट लगा लूँगी।
अब हम यूज़ करेंगे एक हैंगर का, इस तरीके से यहाँ पर हैंगर को ऐड कर लेंगे। तो ये हमारा प्यारा सा हैंगिंग ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो चुका है। अभी विंटर है तो मैं आपको सॉक्स रखकर दिखा रही हूँ। इसी तरीके से आप और भी बहुत सारे छोटी मोटी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे आप कहीं पर भी हैंग कर सकते हैं। तो है ना एकदम काम का और फ्री का आइडिया। अब देखते हैं आइडिया नंबर थ्री। तो उसके लिए मैंने ली है इस तरीके की जो ट्रांसपेरेंट सीट होती है, अक्सर बेड शीट में या और साड़ियाँ लेते हैं हम, किसी भी चीज़ को ख़रीदते हैं तभी हमें आती है। तो उसमें से मैंने दो पीस कट कर लिए हैं, एट बाय फाइव इंच का एक पीस है। अब हमें लेना है और एक कपड़ा। तो इस तरीके की छोटी सी स्ट्रिप मैंने कट करी है और स्ट्रिप के ऊपर जो ट्रांसपेरेंट सीट है उसके ऊपर अटैच कर लेना है। फिर सेकंड साइड पर टर्न करके हम इस तरीके से डबल फोल्ड करके सीधी सिलाई करेंगे। दोनों पीस को इसी तरीके से रेडी कर लिया है। फोर इंच पर मैंने मार्क किया है और एक्स्ट्रा था उसे मैंने कट कर दिया है। दोनों पीस को इसी तरीके से रेडी कर लेना है। उसके बाद मैंने इस तरीके की एक bag ली है, जो हम शॉपिंग करते हैं तो अक्सर हमें सभी जगह से मिल जाती है और थोड़ी सी जगह एक्स्ट्रा रख कर मैंने इसे कट कर लिया है। अब हमें लेना है कपड़ा। तो मैंने एक अच्छा वाला और एक अस्तर का कपड़ा लिया है, दोनों साइड पर अटैच कर लिया। फिर जो हमने रेडी पीस करे थे उसे यहाँ ऊपर हम अटैच कर लेंगे। फिर हमें लेनी है डोरी। तो दोनों साइड पर मैंने इस तरीके से फिफ्टीन इंच साइज़ की डोरी अटैच कर ली। उसके बाद स्ट्रैप लेंगे, यहाँ पर हम स्ट्रैप को अटैच कर लेंगे और सेकंड साइड पर टर्न करके डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। अब बची हुई दो साइड को फिनिश करने के लिए हम थोड़ी सी लंबी स्ट्रैप लेंगे और इस तरीके से ओवरलैप करके अटैच करेंगे और फिर सेकंड साइड पर टर्न करके हम इस तरीके से इसे फिनिश कर लेंगे। अब हमें यहाँ पर एक छोटा सा टैसल बनाना है। तो मैंने इस तरीके का एक पीस लिया कपड़े का स्क्वायर और उसे मैंने राउंड शेप दे दिया, फिर बीच से कट कर दिया है और इस तरीके से इस हाफ सर्कल के बीच में हम डोरी को रखकर सिलाई कर लेंगे। तो देखिए ये हमारा टैसल बनकर रेडी हो चुका है। दोनों डोरी में मैंने सेम इसी तरीके से कर लिया है। तो ये हमारा प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो चुका है। आप बहुत सारी चीज़ों को इसके अंदर भी ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं और अलग-अलग कई तरीक़ों से आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अपनी छोटी-मोटी चीज़ें रखनी है या फिर ट्रैवलिंग में पेस्ट और ब्रश रखना है या फिर बच्चों की स्टेशनरी के लिए या बूढ़ों की मेडिसिन के लिए कई तरीक़ों से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आई होप ये आइडिया भी आपको अच्छा लगा होगा। अब देखते हैं आइडिया नंबर फोर। तो उसके लिए मैंने एक बचा हुआ छोटा सा कपड़ा ले लिया है और उसे मैं इस तरीके से फोल्ड करके रखूँगी कपड़े को और यहाँ पर साइड से जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे मैं कट करके निकाल दूँगी। तो मैंने इस तरीके से इस कपड़े को सीधा कर लिया है। ऊपर की ओर भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा था तो उसे भी कट करके मैंने सीधा कर दिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ ऊपर की साइड से देखिए इसका मेज़रमेंट मैं दिखा दूँ तो ये मेरा है फिफ्टीन बाय सेवन इंच। तो अगर आपके पास अलग कोई भी कपड़ा है तो आप इस मेज़रमेंट का ले सकते हैं। अब देखिए इसकी राइट साइड पर हमें एक प्लेट लेनी है तो इस तरीके से मैं प्लेट लूँगी। यहाँ पर आप अपने हिसाब से थोड़ी ज़्यादा या कम प्लेट कर सकते हैं, तो आपको मेज़रमेंट में भी चेंज करना पड़ेगा। तो इस तरीके से मैंने दो प्लेट ले ली है। अब मैं यहाँ पर पिन लगाऊंगी तो ये दोनों प्लेट इस तरीके से सेट हो जाएंगी।
उसके बाद हमें यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। इसके अलावा आपको और एक बात का भी ध्यान रखना होगा, अगर आपके कपड़े में कोई भी डिज़ाइन है, जैसे मेरा यहाँ पर बॉर्डर है, तो उस साइड पर हम प्लेट नहीं लेंगे, सेकंड साइड पर हम प्लेट लेंगे। अब हमें लेनी है इस तरीके की एक shopping bag, कैरी bag जो नॉन वन की होती है वो, और उसके ऊपर देखिए इस रेडी पीस को मैंने रखा है, उसी साइज़ की मैंने bag को कट कर लिया। अब चारों ओर सिलाई करके मैं इसे अटैच कर दूँगी, तो ये हमारा एक पीस रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए, ये मैंने पूरे में इस तरीके से अटैच कर लिया है, ये हमारा एक पीस रेडी है। अब इस तरीके से फोल्ड करके जो ऊपर वाला हिस्सा है बॉर्डर वाला, वहाँ पर मैं थोड़ा सा इसे कर्व शेप दे दूँगी और ऊपर से कुछ भी एक्स्ट्रा लग रहा है तो उसे भी हम कट करके सेट कर लेंगे। साइड में जो भी एक्स्ट्रा bag थी उसे भी मैंने कट करके निकाल दिया है। अब इसी के साइज़ का एक और अस्तर का कपड़ा लेंगे हम और इसके ऊपर इस पीस को हम उल्टा रखेंगे, तीन साइड पर सिलाई करेंगे, बस एक साइड पर हमें ओपन छोड़ना है। तो देखिए जो भी यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे भी मैं कट करके निकाल दूंगी। मैंने थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा लिया था क्योंकि अटैच करने में बहुत ईजी रहता है। अब इसके कॉर्नर पर इस तरीके से हम छोटे-छोटे कट लगाएंगे, जिससे हम सीधा करेंगे तो बहुत ही अच्छे से इसका शेप आएगा। तो इस तरीके से मैंने इसे सीधा कर लिया है और ये पीस हमारा इस तरीके से रेडी है। अब जो इसकी ओपन साइड है वहाँ पर भी हमें पैक करना है। अब पहले इस तरीके से मार्किंग करके हम देख लेते हैं, यहाँ पर हमें मैग्नेट बटन अटैच करना है तो पहले हम वो कर लेंगे। तो सबसे पहले देखिए हम इस तरीके से फोल्ड करके इसे सेट कर लेंगे और फिर जहाँ पर मैग्नेट बटन अटैच करना है वहाँ पर मैंने इस तरीके से मार्किंग कर ली है। अब मैंने इस तरीके से यहाँ पर छोटे-छोटे दो कट लगा दिए हैं। अगर आप वेलक्रो अटैच करना चाहते हैं तो ये जो हमने अस्तर के कपड़े के साथ ही इसे अटैच किया उससे पहले ही इस हिस्से पर आपको वेलक्रो को अटैच कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने कट लगाया। अब यहाँ पर मैं इस तरीके से मैग्नेट बटन को फिक्स कर लूँगी। तो यहाँ पर देखिए एक साइड पर ये हमारा मैग्नेट बटन अटैच हो चुका है। अब मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया था तो यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक था तो उसी को मैं डबल फोल्ड करके सिलाई कर लूँगी। तो ये जो हमारा ओपन हिस्सा था वो पैक हो जाएगा। अगर आपका ज़्यादा फैब्रिक नहीं है तो आप एक और स्ट्रिप लेकर भी यहाँ पर अटैच कर सकते हैं, या फिर आपको पहले से ही अस्तर के कपड़े को थोड़ा ज़्यादा लेना है। अब देखिए इस तरीके से हम फोल्ड करके इसे सेट करेंगे और इस तरीके से नीचे की तरफ से हम सिलाई करना स्टार्ट करेंगे। तो एक साइड से लेकर यहाँ ऊपर भी हम प्रेस स्टिच करते जाएंगे और पूरे में हमें सिलाई कर लेनी है। तो आपको बस इसी तरीके से करना है, बहुत इजी है। तो ये हमारा साइड में दोनों साइड भी अटैच हो जाएंगी और साथ के साथ ऊपर की तरफ प्रेस स्टिच भी हो जाएगी। अब हम यहाँ ऊपर की तरफ जो मैग्नेट बटन का दूसरा हिस्सा था उसे फिक्स कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर भी मैंने कट लगाकर इस तरीके से इसे फिक्स कर लिया है। अब बाहर की तरफ मैग्नेट बटन दिखेगा तो यहाँ पर मैंने एक और सो पीस लिया है इस तरीके का, आप अपने पसंद की का कोई भी लीजिए और यहाँ पर अटैच कर दीजिए। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्यारा सा छोटू सा ये हमारा बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल क्लच bag बनकर तैयार हो चुका है। किसी भी कपड़े का इस्तेमाल करके आप भी इसी तरीके से बना सकते हैं।
अब देखते हैं आइडिया नंबर फाइव। तो इसके लिए मैंने एक shopping bag यानी कि इस तरीके की कैरी bag का इस्तेमाल किया है जो सभी के पास होती है। तो मैंने एक बड़े साइज़ की bag ले ली है और उसे उल्टा कर दिया है। अब इस तरीके से एक कॉर्नर को मैंने फोल्ड किया और यहाँ पर जो भी मेज़रमेंट आ रहा है वहाँ पर फोल्ड करके मैंने मार्क कर लिया है और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है ऊपर की तरफ इसे हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए ये इस तरीके का एक स्क्वायर मिल गया है और ये हमारा एक खोल रेडी हो चुका है। अब आपको लेने हैं पुराने कपड़े। आपके पास कोई भी पुराने कपड़े हैं, ब्लाउज़ है, दुपट्टे हैं, साड़ियाँ हैं, बेडशीट है, तो आपको इस तरीके के जो थोड़े फ्लफी होते हैं जैसे कि शिफॉन के दुपट्टे हैं, ये सॉफ्ट वाली बेडशीट का मैंने यूज़ किया है और ये ब्लाउज भी ब्लाउज़ है पुराना, तो दुपट्टे हैं, ऐसे सॉफ्ट सॉफ्ट फैब्रिक लेने हैं और अच्छे से फोल्ड करके इसके अंदर आपको ऐड कर लेना है। तो आपके पास कैसे भी कपड़े हैं, बेकार फटे पुराने सभी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं और अच्छे से फोल्ड करके यहाँ पर सेट करके ऐड कर लीजिए। बची हुई कतरन है, कोई सिलाई करते हैं अगर आप तो उसका यूज़ भी कर सकते हैं, या फिर कोई पुराना कुशन या पिल्लो पड़ा है तो उसमें से भी कॉटन निकाल कर भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारा एक कुशन बनकर रेडी हो चुका है। अब जो ओपन जगह है इसकी, वहाँ पर मैं हाथ से ही टाँके लगाकर इस तरीके से इसे पैक कर लूँगी। तो बस आपको इसी तरीके से करना है। जिस कपड़ों का अब आप इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, एकदम फटे पुराने बेकार है, उसी को इसके अंदर ऐड कर लीजिए और इस तरीके से अच्छे से यहाँ पर सिलाई कर लीजिए।
तो ये हमारा प्यारा सा कुशन तैयार है। आपके पास कोई भी एक्स्ट्रा कवर पड़े हुए हैं पुराने तो उसको इसके ऊपर लगा दीजिए, कोई कहेगा भी नहीं कि इसके अंदर क्या है। अगर नहीं है आपके पास तो आइडिया नंबर सिक्स यही है कि मैं आपको बता रही हूँ कुशन का कवर बनाना।
अब हमें चाहिए एक और कपड़ा। तो ये हमारा रेडी कुशन है, उसे हम कपड़े के ऊपर रखेंगे और यहाँ पर साइड में हो जाए इतने चौड़ाई का हमें कपड़ा लेना है। और इसकी लंबाई देखिए आपको इस तरीके से मेज़र करनी है, पाँच या छः इंच यहाँ पर ओवरलैप हो जाए उस तरीके से आपको पूरे राउंड का मेज़रमेंट लेते हुए ये कपड़ा लेना है। अब देखिए आपको क्या करना है, इसके जो दोनों साइड है यहाँ पर इस तरीके से डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेनी है। अगर आपके पास मशीन नहीं है तब भी आप ये कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर फोल्ड कर लिया है हाथों से ही सिलाई करके, और दूसरी ओर किनार बनी हुई थी तो मैंने वहाँ पर फोल्ड नहीं किया है। अब सेट करके ही हमने कुशन के ऊपर इसे रखा था, तो इस तरीके से धीरे से पकड़ के हम कुशन को निकाल देंगे और फिर यहाँ दोनों साइड पर हमें सिलाई कर लेनी है। तो यहाँ पर भी आप हाथ से ही सिलाई करके इसे बना सकते हैं। तो विदाउट सिलाई मशीन आप इस तरीके से बेकार कपड़ों का इस्तेमाल करके बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा कुशन या उसका कुशन कवर बना सकते हैं। तो देखिए कोई कहेगा कि इसके अंदर हमने पुराने कपड़ों का इस्तेमाल किया है, और खोल बनाने के लिए आप कोई अच्छा सा दुपट्टा या कुर्ती का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ पुराने टॉवेल का। टॉवेल को मैंने इस तरीके से फोल्ड कर लिया है और यहाँ पर देखिए एक साइड से दूसरी साइड तक मैंने 14 इंच पर मार्क कर दिया है। अब जो भी एक्स्ट्रा है उसे मैं कट करके निकाल दूंगी और साइड से भी ये मुझे थोड़ा लंबा लग रहा था तो यहाँ से भी मैंने एक्स्ट्रा था जो थोड़ा मोटे वाला हिस्सा था
उसे कट करके निकाल दिया है एकदम। अब इसकी जो लंबाई है वो हो रही है 21 इंच और इसकी चौड़ाई हमारी ऑलरेडी 14 इंच थी, मैंने आपको दिखाया था। अब साइड से देखिए इस तरीके से फोल्ड करके मैंने रखा है और कट कर दिया। अब दूसरी साइड फोल्ड करके वहाँ से भी मैंने कट कर लिया है। अब हमें एक और कपड़ा लेना है और ये कपड़ा हम डबल लेंगे, जो टॉवल है उसी के साइज़ के थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा लेंगे और टॉवल को इस कपड़े के ऊपर रख देंगे। कपड़े को मैंने फोल्ड करके ही रखा है और जो टॉवल का शेप था उसी हिसाब से हम इस कपड़े को भी कट कर लेंगे। अब देखिए कपड़े को हम इस तरीके से नीचे रखेंगे, उसके ऊपर टॉवल को रखेंगे और ऊपर कपड़े को। अब इन तीनों को सिलाई करके हम अटैच कर देंगे। टॉवल का कपड़ा काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है तो बहुत ज़्यादा इजीली मशीन भी चल जाती है इसके अंदर। मैंने यहाँ पर दो लेयर बनाई है, आप चाहें तो तीन या चार भी बना सकते हैं, जितनी थिकनेस रखना चाहें उस हिसाब से आप अंदर टॉवल को ऐड कर सकते हैं। चारों ओर सिलाई करने के बाद मैंने इस तरीके से यहाँ बीच में भी सिलाइयाँ कर ली है दोनों साइड से, तो ये इस तरीके से हमारे क्विल्ट रेडी हो चुके हैं। अब मैंने एक और स्ट्रिप ले ली है, जो ऊपर का कपड़ा लगाया था उसमें मिक्स एंड मैच करता हुआ कलर लिया है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने फोर इंच ली है और जो पूरा राउंड हमने रेडी किया है उससे ये डबल फैब्रिक हमें लंबाई में लेना है। तो इस तरीके से सबसे पहले इसे फोल्ड करके इसके ऊपर हम सीधी सिलाई चलाकर इसे इस तरीके से अटैच कर लेंगे और फिर हमें यहाँ पर किसी भी एक जगह पर अटैच करना स्टार्ट करना है और इस तरीके से प्लेट लेते हुए हम पूरे में इसे अटैच करेंगे। तो ज़्यादा कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, इस तरीके की कोई भी बेकार कपड़ा आपके पास पड़ा है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर यहाँ पर आप साड़ी के फॉल का भी यूज़ कर सकते हैं, उसकी स्ट्रैप बना सकते हैं। तो देखिए इसी तरीके से मैंने प्लेट लेते हुए पूरे में इसे अटैच कर लिया है। अब यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे मैं कट करके निकाल दूँगी और इस तरीके से यहाँ पर इसे मैं सेट कर लूँगी। तो ये पूरे में हमारे फ्रिल भी अटैच हो चुकी है, बहुत ज़्यादा आसान तरीका है। अब इसे हम इस तरीके से सेकंड साइड पर टर्न करेंगे और जो ये उठा हुआ हिस्सा है वहाँ पर हमें इसे दबाते हुए सिलाई करनी है। तो देखिए अच्छे से यहाँ पर ये फिक्स हो जाएगा, मजबूती भी आ जाएगी और अच्छी फिनिशिंग भी आ जाएगी। तो बस आपको इसे सेकंड साइड पर टर्न करना है और इस तरीके से दबाते हुए पूरे में सिलाई कर लेनी है। तो देखिए मैंने ये पूरे में सिलाई कर ली है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ये हमारा बनकर रेडी हो चुका है। तो आप इस तरीके से यहाँ पर देखिए बेकार कपड़ों का ही और पुराने टॉवल का ही इस्तेमाल करके बहुत ही प्यारा सा डोरमेट बना सकते हैं। इसके अलावा और भी कई तरीक़ों से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अच्छा लगा है तो लाइक करना। अब देखते हैं आइडिया नंबर एट। तो उसके लिए मैंने ले लिया है पुराने जो तकिया होते हैं उसके कवर और एक इस तरीके का कार्डबोर्ड कट कर लिया है जिसकी लंबाई मैंने कुशन का कवर है इस हिसाब से ली है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने 9.5 इंच ली है। अब देखिए इस तरीके से हम इस कार्डबोर्ड को कवर के बीच में ऐड कर लेंगे और एकदम सेंटर में हमें इसे रखना है। दोनों साइड से कपड़े को फोल्ड करके हम देख लेंगे, अच्छे से इसको सेंटर में सेट कर लेंगे।
अब आपको क्या करना है, देखिए इस तरीके का हैंगर लेना है। दो हैंगर की यहाँ पर आपको ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर थोड़ा सा कवर बड़ा है तो साइड से कॉर्नर, दोनों कॉर्नर से इस तरीके से थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और फिर इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे। और यहाँ पर भी आपको सिलाई कर लेनी है। आपके पास मशीन है तो मशीन का इस्तेमाल करें, हाथ से भी टाँके लगा सकते हैं या फिर इस तरीके से आप सेफ्टी पिन का इस्तेमाल कर लीजिए। आपको टाँके लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा कुछ भी मेहनत नहीं। और जब भी आप इसे वॉश करना चाहें तब इजीली सेफ्टी पिन निकाल कर आप मशीन में भी वॉश कर सकते हैं। तो है ना एकदम आसान तरीका, बिना सिलाई मशीन और बिना सुई धागे के। और इस तरीके से देखिए मैंने अच्छे से यहाँ पर पिन लगाकर इसे सेट कर दिया है। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड पर हम दूसरे हैंगर को फिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा प्यारा सा हैंगिंग ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे कहीं पर भी हैंग कर सकते हैं और अपने ढेर सारे कपड़ों को ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो आई होप दोस्तों ये वाला भी आइडिया आपको बहुत पसंद आया होगा और आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा।
अब नेक्स्ट आइडिया के लिए मैंने एक और कवर ले लिया है और एक लेना है हमें इस तरीके का बॉक्स। बॉक्स आपको इतना बड़ा लेना है कि तकिए के अंदर इजीली, कवर के अंदर इजीली चला जाए। और फिर देखिए इस तरीके से हम इसे अंदर ऐड कर देंगे और फिर जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें अंदर की तरफ पुश कर देना है, जो बॉक्स है उसके अंदर की तरफ। और इसकी जो साइड वाला हिस्सा है कवर का उसे हम इसकी बैक साइड पर नीचे वाला हिस्से में रखेंगे बॉक्स के। और फिर इसके कॉर्नर को इस तरीके से अच्छे से सेट करके यहाँ पर हम सेफ्टी पिन ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर भी आप चाहें तो टाँका लगा सकते हैं, लेकिन बिना सिलाई मशीन और बिना सुई धागे के भी आप इसे बना सकते हैं। और इस तरीके से आपको इस कॉर्नर को अंदर की तरफ भी सेट कर लेना है। उसके बाद जो बचा हुआ कपड़ा था उसे आपको यहाँ पर अच्छे से सेट करना है। पहले आपको लगेगा कि इतना ज़्यादा कपड़ा है कैसे सेट करें, लेकिन जब आप करेंगे तो बहुत ज़्यादा इजीली ये आपका यहाँ पर सेट हो जाएगा। सारे कपड़े को इस तरीके से आपको सेट कर लेना है, फिर अंदर की तरफ सेट करके रख देना है। अब आपको एक कार्डबोर्ड लेना है। अगर आपका ये बॉक्स के ऊपर का फ्लैप है तो उसी का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो बनाई थी वॉल डेकोरेशन के लिए, मैंने इस तरीके से कार्डबोर्ड के ऊपर कपड़ा लपेटा था, उसी को इसके अंदर रख रही हूँ। तो ये देखिए इसके अंदर मैंने अपनी हैंगिंग को सेट करके रखा है। बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से, बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा ये आपका ऑर्गेनाइज़र इस तरीके से बनकर रेडी हो जाएगा। तो आप भी कर सकते हैं, जितनी ज़रूरत है आपको इसे चार से पाँच बना सकते हैं और अपने वार्डरोब में अलग-अलग जगह पर रख सकते हैं, बाहर भी रख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है इसे बनाना और इसे आप इजीली वॉश भी कर सकते हैं।
अब देखते हैं लास्ट आइडिया। तो उसके लिए इस तरीके का कोई भी आपको पतला सा छोटा सा कार्डबोर्ड का बॉक्स लेना है और इस बॉक्स के अंदर एक पेपर था, ये purse का बॉक्स था, तो इस पेपर का भी मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आपके पास इस तरीके का अंदर पेपर नहीं है तो कोई भी और पेपर आपको लेना है और इसका इस्तेमाल आपको करना है। तो इस तरीके से पेपर के अंदर देखिए मैंने कुछ होल बना लिए हैं, तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से होल बना लीजिए इसके अंदर। और फिर यहाँ पर हम अपने इयररिंग्स को इस तरीके से फिक्स कर सकते हैं। जो अंदर की तरफ मुड़ा हुआ था पेपर उसे मैंने दूसरी साइड पर मोड़ दिया है और यहाँ पर देखिए मैंने ढेर सारे इयररिंग्स को ऐड कर लिया है और इसे मैं इस बॉक्स के अंदर इस तरीके से रखूँगी।
अब इसके ऊपर वाला जो हिस्सा था उसे हम बहुत ही ज़्यादा अच्छे से थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। तो बीच वाला जो हिस्सा है उसे मैं कट करके निकाल दूंगी और यहाँ पर आपको यूज़ करना है ट्रांसपेरेंट सीट का। तो बच्चों के खिलौने में भी आती है ट्रांसपेरेंट सीट और साड़ी के कवर होते हैं पुराने बेकार है या फिर बेडशीट का कवर है तो उसका इस्तेमाल आप पुराने का कर सकते हैं। इस तरह इस साइज़ का छोटा सा आप निकाल लीजिए एक पीस। ये देखिए मैंने यहाँ से निकाल ली है, बहुत अच्छी क्वालिटी की ये होती है। इसी के साइज़ की हमें कट कर लेनी है और फिर यहाँ पर मैं फेविकॉल की हेल्प से इसे अच्छे से फिक्स कर लूँगी। अब यहाँ पर फेविकॉल या फिर आपके पास कोई भी ग्लू है उसका इस्तेमाल करके यहाँ पर अटैच कर दीजिए। तो ये देखिए ये हमारा इस तरीके से ट्रांसपेरेंट ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो चुका है। पर यहाँ पर मैं थोड़ा सा अच्छा लुक देने के लिए इस तरीके की टेप का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप लेस का भी कर सकते हैं, आपके पास और कोई चीज़ है तो उसका यहाँ पर इस्तेमाल कर लीजिए। तो ये हमारा प्यारा सा ट्रांसपेरेंट इयरिंग ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो चुका है। आप जिस साइज़ का चाहें उस साइज़ का बना सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आज के 10 आइडिया आपको बहुत पसंद आए होंगे और बेकार मटेरियल का इस्तेमाल करके आप यूज़फुल चीज़ें बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और हाँ, आपको इनमें से कौन सा आइडिया सबसे ज़्यादा पसंद आया कमेंट ज़रूर करना। फिर मिलेंगे ऐसे ही और यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत।